हैलो दोस्तों स्वागत है आपको हमारी यूट्यूब चैनल अपना सपना में दोस्तों मैं हमेशा की तरह उपस्तीत हूँ आपके सपनों का लेखे लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारी YouTube चैनल अपना सपना में नए हैं तो हमारी YouTube चैनल अपना सपना को सब्सक्राइब कर लें और साथी बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले सपनों का मतलब पता चल सके तो दोस्तों आज हम सपने के विशे में बात करेंगे कि अगर आप अपने सपने में आप खुद को तीलक लगाती हुए देखते हैं तीलक यानि जो माथे पे टीका लगाया जाता है अगर आप सपने में तीलक देखते हैं तो यह सपना आपके आने वाले जीवन में क्या प्रबाब डालेगा दोस्तों सोने के बाद हम कई परकार के सपने देखते हैं और सुबह उठने के बाद उसी सपने के बारे में व्याख्या करते हैं उस सपने के बारे में सोचते हैं कि आखिर जो सपने आते हैं क्यों आते हैं इन सपनों को क्या मतलब होता है तो दोस्तों सपने में तीलक लगाना तीलक लगाते हुए देखना या एक अच्छा और एक सूप सौपन माना गिया है तो दोस्तों कुल मिला के सपने में तिलक लगाना ये एक बहद अच्छा और एक सूप सौपन माना गिया है वो इसों अपन सास्तर कहता है कि जब भी आप वहसे सूप सौपने दिखाए दे तो ऐसे सपने किसी को बताना नी चाहिए किसी के सामने व्यक्त नी करनी चाहिए ऐसा करने से सपने पूरे होई की संभावना एकाम हो जाती है तो उमीद करता हो दोस्तों कि दी गई जानकरी आप वो पसंद आई होगी धन्यवाद दोस्तों